हेलो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका अंडिदीश अनबॉक्सिंग के यूट्यूब चैनल में तो आज हम उनबॉक्सिंग करने वाल है एक रिष्ट वाच की लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूए एक रिष्ट वाच के अनबॉक्सिंग अल्रेडी हो चुकी है या तो उसकी बीडियो आ चुकी है या फिर आने वाली है तो आपने नहीं देखा तो जल्दी से जल्दी उस वीडियो को भी देख लीजिए क्योंकि दोनों रिष्टवाच अलग अलग ब्रैंड के हैं लेकिन लुकवाइच दोनों के दोनों एस्टैलिस है तो चलिए फिलाल मैं इसकी अन्बॉक्सिंग कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं आपके सामने आ चुका है यह डबा तो यह है इपिक ब्रांड जो की सोनाट का एक सब ब्रांड है आप देख सकते हैं यहां पे लिख रखा इपिक बाई सोनाटा इसने लिख रखा कि ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो तो चलिए इसका में दिखा दूँग आपको 1045 उर्पे आप देख सकते हैं 1045 यहां पे लिख रखा है manufacturing डेट जो है वो जुलाई 2021 का है जो कि एक नया ही है तो चलिए अब इसको रखते हैं साइड में और दिखा देते हैं आपको डील कैसा मिला तो एक 1045 में आप इसे देख सकते हैं 199 और इसके आलावा मैंने 700 गया सपास सुपर कॉइंट भी दिया था फिलिपकाट पर तब जाकर यह मुझे मिला है तो च तरफ हास्ट्रेक भी है और उसी तरह का यह भी एक इपिक ब्रांड आया है टाड़ा के तरफ से तो चलिए देख सकते हैं यह हमारा वाच काफी अच्छे लुक में दिख रहा है तो चलिए इसको रखते हैं साइड में फिलाल देख लेते हैं इसके अलावा क्या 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 तो यहां पर लिए आप पड़ सकते हैं और यहां पर है रजिस्टर करने के तरीके वेफसाइट का लिंक दे रखा है आप रजिस्टर कर सकते हैं वाच को ऑन-लाइन ताकि वायरा आंटी क्लेम करने में कोई दिक्कत ना आए तो अब बारी है मैं प्रोड़क्ट को बाहर न पर एक टैग लगा रखा है तो देख सकते हैं यहां पर टैग में लिख रखा है 1045 रुपए MRP और इसके अलाबा बार कोड है तो इसको अलग करेंगे और इस ट्रैप को ओपन करेंगे तो इस ट्रैप भी अच्छी क्वालिटी की दिख रही है मुझे तो फिलहाल चलिए मैं इसे स्ट्रैप को ओपन कर लेता हूं और देख लेगता हूं ओवरल क्वालिटी क्या दी गई है तो आप इसका बैक देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है वार्ट रेजिस्टेंट है 30 मीटर में तो यह सारी चीज़ें यहां पर लिख रखी है अगर आप पढ़ पा रहे हैं तो तो यहां से तो यह स्टॉंग निकला चलिए इसके लावा स्ट्रैप देख लेते हैं तो स्ट्रैप की क्वालिटी भी मुझे काफी अच्छी लग रही है तो यहां पे अगर आप पढ़ पा रहे हैं तो जेन्विन लेधर करके लिखा हुआ है तो चलिए य क्लियर हो गई यह क्वालिटी भी फेहतेरीन है तो ओवर ऑल एक क्वालिटी से भर पूर है यह इपिक का रिष्ट वाच तो चलिए बार यह पान कर दिखाने की तो यह हाथों में काफी खफसुरत दिखती अगर आपके रिष्ट की जो थीकने से मीडियम टाइप की है तो आप देखेंगे वहां पे चावी के पास की के पास एक प्लास्टिक लगा हुआ है तो इसका मतलब यह है बिल्कुल यह न्यू पोड़क्ट है ओपन नहीं हुआ है चेन्वीन है तो चलिए पहले इस प्लास्टिक को हटा लेते हैं ताकि हमारा रास्ता जो है वो किलियर हो और यह एक अंसिल्ड कहलाएगा अब आप देख सकते हैं यह हो गया बाहन तो अब इसके बाद से मैं टाइम को मिला देता हूं तो इसकी की काफी स्मूथली वर्क कर रहा है बिना किसी दिकत के तो आप देख सकते हैं अगर आपकी वी रिष्ट की साइज जो है में मीडियम थिकने से तो आप जरूर इसको कंसिडर करिए काफी वेहतरी नवाच है तो आज की वीडियो में यहीं था दोस्तों फिलाल के लिए थैंक्स वर वाचिंग लाइक कमेंट से और सब्सक्राइब बाए